टीवी रियालेटी शो बिग बॉस सीजन थर्टीन की कंटेस्टेंट रह चुकी और मशूर एक्टरस रश्मी दिस्साई हमेशा ही चर्चा का विश्यव बनी रहती हैं कभी अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर तो कभी अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी जी हाँ दोस्तों रियालेटी शो बिग बॉस सीजन थर्टीन के खत्म होने के बाद रश्मी लगातार सुर्खियां बटोरती हुई नजराई है जहां एक और रश्मी दिस्साई ने शो को एंटर्टेन किया ऐसे मैं आपको बता दे कि सोशल मेडिया पर रश्मी दिस्साई हमेशा ही अपने फैंस से जोड़ी रहती है और इस पीच अपनी दिलकर्ष तस्वीरों को भी शेयर करती हुई नसराती है लेकिन यहां पर रश्मी दिस्साई ट्रॉलिंग का सामना करत करती हुई भी देखिजाती है जानकरी के आपको बता दे कि रश्मी ने हाल ही में अपने गुस्से को जाहे दिया है और यह गुस्सा जाहिर किया है रश्मी दिस्साई ने बिग पॉस सीजन 13 के विनर रह चुके और मश्रूर एक्टर सिधार्थ शुक्ला की वज़ा से दर तस्वीरों को शेयर करें इंस्टेग्राम स्टोरी पर रश्मी ने अपने फैंस की इस गुजारिश को मानती हुए एक तस्वीर को शेयर किया रश्मी दिस्साई ने इंस्टेग्राम पर तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा कि वो ये फोटो पब्लिक डिमांड पर शेयर क शिद्धार्ट को एसे मैं देखा जाए तो रश्मित दिस्साई अब अपने गुश्से को जाहिर करती हुई नज़र आई है दरसन जानकरी कलिए आपको बता दे कि सोशल मीडिया पर सिधार्त के फैंस कहते हुई नज़र आए है कि रश्मित दिस्साई ये सब फोटेस पाने के लिए कर रही है लेकिन रश्मित देसाई ने देर ना करते हुए ट्रॉलर्स को जबाब दे दिया है मुझे लगता है कि लोगों को अपना दिमाग का इस्तिमाल करना चाहिए मेरा को एक्टर रह चुका है तुम वेव कूफों को ये बात समझ नहीं आ रही है कि मैंने ये तस्वीर फैंक्स के कहने पर शेयर की है मुझे किसी की अटेंशन की कोई ज़रुत नहीं है ये बात हमेशा याद रखना और इस तरह से रश्मी ने अपने गुस्य को जाहिर किया है सोशल मेडिया पर रश्मी ने स्टोरी शेयर की है और अपने गुस्य को जम कर जाहिर करती हुई नज़राई है वैल ये तो आप सभी जानते ही है कि रश्मी और सिधात सीरियल में साथ में काम कर चुके है वही रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 13 में इन दोनों की बॉंडिंग देखने को मिली है और इनकी बीच लड़ाई जगडे भी देखने को मिले है हमारे इस खास रिपोर्ज में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते ही नेक्स्ट नाई न्यूस